Hello friends, welcome you online BA classes. This video is very important for BA first semester Hindi kavya के लिए। मित्रों, हिंदी काव्य से संबंधित क्वेश्चंस को आपको बताया जा रहा है, जिसमें कि भक्ति काल से संबंधित ये वीडियो आपको दिया जा रहा है। भक्ति काल में आपको सगुण भक्ति यानी Ram Bhakti Dhara के विषय में बताया जाएगा। Ram Bhakti Dhara क्या होती है और इसकी विशेषताएं, इसकी प्रवृत्तियों के विषय में आपको बताया जाएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कर दें, जिससे हर स्टूडेंट के पास ये इंपॉर्टेंट वीडियो पहुंच पावे। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं सगुण भक्ति। ये सगुण भक्ति क्या होती है और इसमें आपको पढ़ना है Ram Bhakti Dhara. ये आपकी भक्ति काल से संबंधित क्वेश्चन है। तो इसमें देखेंगे हिंदी काव्य की सगुण भक्ति धारा दो शाखाओं में प्रवाहित हुई। इसको हम इस तरह से समझेंगे कि दो शाखाओं में प्रवाहित की गई थी। कौन? ये जो हिंदी काव्य की सगुण भक्ति धारा थी, इसमें राम भक्ति शाखा और कृष्ण भक्ति शाखा, दो शाखाएं निकाली गई, जिसमें कि राम भक्त शाखा और दूसरा कृष्ण भक्त शाखा। इस शाखा से तात्पर्य होता है कि जो राम भक्त की उपासना से संबंधित, राम भक्त से संबंधित जो रचनाओं को किया गया इसमें, और कृष्ण भक्त शाखा के अंतर्गत कृष्ण से संबंधित रचनाएं मिलती हैं। तो राम भक्त कवियों ने इष्ट देव राम के चरित्र को आधार बनाकर काव्य रचना किया। यानी कि जो राम भक्त कवि थे उन्होंने इष्ट किसको माना? राम को माना, और राम को इष्ट मान करके उन्हीं के चरित्र को आधार बना करके रचना को किया। राम मर्यादा पुरुषोत्तम है, वो धर्म की रक्षा के लिए और असुरों के संहार के लिए अवतार ग्रहण करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं मित्रों, राम जो है धर्म के रक्षक कहे गए हैं और असुरों के संहारक भी बताए गए हैं, जिसके लिए इन्होंने अवतार को ग्रहण किया। अधिकांश राम भक्त कवियों ने दास भाव की भक्ति स्वीकार की है। उन्होंने ज़्यादातर जो है कवि दास भाव की भक्ति पर ज़्यादा बल दिए हैं। राम भक्त शाखा के प्रमुख कवि तुलसीदास हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि तुलसीदास जी ने रामचरितमानस की रचना किया, जो कि राम से ही संबंधित है। मित्रों, आपका विश्व प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ रामचरितमानस यानी तुलसीदास की जो कृति है वो रामचरितमानस है। अन्य राम भक्त कवि जैसे रामानंद का नाम लिया जाता है, नाभादास, केशवदास तथा सेनापति, ये भी राम भक्त कवि के रूप में जाने जाते हैं। अब हम देखेंगे कि राम भक्ति काव्य की प्रवृत्तियाँ, राम भक्त काव्य की प्रवृत्तियाँ क्या हैं। प्रवृत्तियाँ जो इसकी विशेषताएं बताई जा रही हैं, इसको आप पूरी तरह से समझेंगे। तो इसमें देखेंगे राम भक्त काव्य की जो प्रमुख प्रवृत्तियां हैं इसको आप समझें। राम की ईश्वर के रूप में उपासना करने की परंपरा का समुन्नत रूप से दृष्टिगोचर होता है। वाल्मीकि कृत रामायण, कालिदास कृत रघुवंशम, भवभूत रचित उत्तर रामचरितम, उत्तर रामचरित आदि संस्कृत ग्रंथ राम के चरित्र को को भली भांति प्रतिपादित करते हैं। इसमें भी हमको पढ़ने को मिलता है कि वाल्मीकि जी की कृति जो है रामायण है, कालिदास कृत रघुवंश, रघुवंशम जो महाकाव्य है, भवभूत रचित जो है रामचरितमानस, रामचरित्र यानी उत्तर रामचरित्र को जो भवभूत ने रचना किया है, भवभूत जो संस्कृत कवि हैं मित्रों, आदि संस्कृत ग्रंथ राम के चरित्र को भली भांति प्रतिपादित करते हैं। हिंदी में आचार्य रामानुजाचार्य के विशिष्ट विशिष्टाद्वैतवाद की आधार भूमि पर रामानंद ने श्री वैष्णव संप्रदाय को स्थापित किया था। इन्हीं की शिष्य परंपरा में राम भक्ति का विपुल स्रोत महाकवि तुलसीदास के रामचरित महाकाव्य से, रामचरितमानस के महाकाव्य से प्रवाहित हुआ है। तो हमको ये देखना है कि इसमें जो है, जो इनके शिष्य थे रामानंद जी के, तो इन्हीं रामानंद जो कि वैष्णव संप्रदाय से स्थापित किया था, वैष्णव संप्रदाय को स्थापित किया रामानंद जी ने, तो इन्हीं के शिष्य परंपरा में राम भक्ति को विपुल स्रोत महाकवि तुलसीदास के रामचरितमानस महाकाव्य से प्रवाहित हुआ। इस महाकाव्य धारा के अन्य प्रमुख कवियों में ईश्वरदास कृत भरत मिलाप, अंगद चरित्र, अग्रदास विरचित मंजूरी कुंडली काव्य ग्रंथ, नाभादास कृत भक्तमाला आदि उल्लेखनीय हैं। तो ये जो कृतियाँ की गई, जो लिखे गए, इनके विषय में पूरी तरह से हमको समझ लेना है। अब हम देखेंगे कि राम भक्ति काव्य धारा में से ठोस जन जागरण का कार्य संपन्न, इसमें जो है एक ठोस जन जागरण का कार्य जो है संपन्न किया गया मित्रों। राम भक्त शाखा के अंतर्गत राष्ट्रीयता का उदय हुआ। मुख्य रूप से इसमें जो है हिंदू संस्कृति तथा सभ्यता का विकास हुआ। इस काव्यधारा की प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित हैं। इसकी विशेषताओं को हम समझेंगे कि विशेषताएं, क्योंकि क्वेश्चंस पूछा जाता है कि राम भक्त शाखा की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, तो यहाँ पर देखेंगे सगुण राम की उपासना। इसमें सगुण राम की उपासना के विषय में बताया गया है। सगुण भक्त कवियों ने सगुण राम के स्वरूप को सर्वशक्ति संपन्न रूप में प्रवादित, प्रतिपादित किया है। राम ही परब्रह्म स्वरूप हैं। ये दीन दुखी के रक्षक तथा संकटनाशक हैं। ये धर्म की स्थापना के लिए पापियों के विनाश हेतु समय समय पर अवतार लेते हैं। राम परम शीलवान, शक्तिवान तथा सौंदर्यशाली हैं। इस राम की उपासना के अतिरिक्त ये भक्त कविगण अन्य किसी देव अथवा ईश्वर का कोई महत्व स्वीकार नहीं करते हैं। ये भी जानना है कि ये जो भक्तगण हैं ये केवल राम की ही उपासना को स्वीकारते हैं, अन्य किसी देवी देवताओं की उपासना को स्वीकार नहीं करते हैं। गोस्वामी तुलसीदास ने स्पष्ट रूप से कहा है मित्रों, क्या कहा? राम ही केवल मोहि प्यारा, जान ले हूँ जो जाननिहारा। तो तुलसीदास जी ने इस बात को बताया कि राम ही मुझको प्रिय हैं। इसको आप पूरी तरह से जान लीजिए, समझ लीजिए कि केवल जो है राम ही केवल मोहि प्यारा, प्यारा मुझको जो है प्यारे कौन है, सबसे ज़्यादा प्यारे कौन है, राम ही हैं। इसको जानने, जान ले हो जो जानन है, जो जान, जानना चाहते हो तो इसको समझ लीजिए, ऐसा तुलसीदास जी ने कहा है। अब आप देखेंगे ये जो दूसरा पॉइंट आपका है वैष्णव धर्म, यानी वैष्णव धर्म सिद्धांतों की प्रतिष्ठा इसमें की गई। राम भक्त काव्यधारा के कवियों ने वैष्णव धर्म मत तथा सिद्धांतों की प्रतिष्ठा एक नवीन रूप में की है, की थी। इन्हीं सिद्धांतों के आधार पर इन कवियों ने दास्य भाव की उपासना और भक्त की भावना का प्रतिपादन किया था। अब दास्य भाव से तात्पर्य यही है कि हम ईश्वर की उपासना करते हैं तो एक दास के रूप में करते हैं मित्रों, तो इसी को दास्य भाव कहा जाता है। तथा भक्ति का संबंध लाने का प्रयास किया था, समन्वय लाने का, अर्थात उन्होंने दास भाव को स्थापित किया, प्रतिपादित किया तथा भक्ति का समन्वय लाने का प्रयास किया था। अब तीसरा पॉइंट देखेंगे, भक्ति भावना की महत्ता। भक्ति भावना की महत्ता इसमें दिखाई पड़ती है। राम भक्त काव्यधारा में भक्ति अर्थात सगुण भक्ति की प्रतिष्ठा और महत्ता स्थापित की गई थी। राम को भक्ति का अनुपम प्रताप एवं प्रभाव है। महाकवि तुलसीदास ने अपने महाकाव्य रामचरितमानस की श्रेष्ठता को इसी भक्ति भावना से प्रभावित बतलाते हुए लिखा है। तो इसको देखेंगे क्या लिखा है तुलसीदास जी ने मित्रों, तो देखेंगे इसमें राम भगत सुर सर तहि जाही, मिली सुकीरति सरजु सुहाई। यानी कि राम भक्ति, जो राम की भक्ति है, सुर सरित ही जा, सरिता ही जाई, वो सुर सरिता के समान है, देवताओं की सरिता के समान बताया गया है। राम की जो भक्ति है, मिली सुकीरति सरज सुहाई, और इससे सुकीर्ति प्राप्त होती है, सुंदर कीर्ति को हम प्राप्त करते हैं। सरज सुहाई जो कि हमको बार बार जो है दिखाई पड़ती है, शोभा को प्राप्त प्रदान कराती है।
फोर नंबर पॉइंट देखेंगे, समन्वय की भावना। राम भक्ति काव्यधारा के कवियों ने समन्वयवादी विचारधारा को अपनाया है। सगुण तथा निर्गुण भक्ति भावना का समन्वय भाव स्थापित करने में ये कवि गण पीछे नहीं। महाकवि तुलसीदास ने इस भाव को प्रदर्शित करते हुए लिखा है, देखिए, सगुन ही अगुण ही नहीं कछु भेदा, गाँव ही मुनि पुराण बुध वेदा। अब सगुन ही का मतलब जो सगुण उपासक है मित्रों, जैसे कि तुलसीदास हुए, सूरदास जी हुए, तो ये सब सगुण उपासक कहे गए हैं। तो सगुन ही अगुण ही, अगुण ही का मतलब जो निर्गुण उपासक हो, नहीं कुछ भेदा, उसमें किसी प्रकार का कोई भेद ये नहीं बताते हैं। गाँव ही मुनि पुराण बुध वेदा, इसको मुनि लोग कहते हैं, पुराणों में ऐसी बात कही गई है, वेदों में ऐसी बात कही गई है, बुद्धिजन कहते हैं इस बात को। अगुण अरूप अलग अज जोई, भगत प्रेम बस सगुन सो सो होई। जो भक्त होता है उसका प्रेम ही सब सर्वोपरि होता है। हम किसी भी मार्ग से ईश्वर तक पहुंचने का प्रयास करें, वो मार्ग हमारे लिए बाधक नहीं होता है, बल्कि हमारी भक्ति जो होती है वही पूर्ण होती है मित्रों। तो यहाँ पर ये बात बताई गई है। आगे देखेंगे पॉइंट नंबर फाइव में देखें, गुरु महत्व। इसमें गुरु महत्व की बात बताई गई है। अन्य भक्त कवियों के समान ही राम भक्त काव्यधारा के कवियों ने भी उनकी महिमा का वर्णन ईश्वरीय रूप में किया। गोस्वामी तुलसीदास के अनुसार कह रहे हैं, देखिए, गुरु पद रज मृदु अंजन, नयन अमिय युग दोष विभंजन, तुहि कर विमल विवेक विलोचन, बरनौ रामचरित भव मोचन। तो इसमें तुलसीदास जी ने कहा है कि गुरु पद रज मृदु अंजन, यानी गुरु का मतलब गुरु का, पद मतलब पैर, रज का मतलब धूल, और मृदु का मतलब मधुर, अंजन का मतलब अंजन आंखों में लगा देने वाला, अर्थात गुरु के पद जो है, गुरु के पद की जो रज है वो आंखों में लगाने के योग्य, अर्थात उसको हमेशा चित्त में बैठाने के योग्य। नयन अमीय युग दोष विभंजन, सारे जो विकार होते हैं, दोष होते हैं जो हमारे नेत्र में, मन में, वो सारे क्या हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं जब हम गुरु के पद के रज के अंजन को इस्तेमाल करते हैं, लगाते हैं। कहने का मतलब गुरु की महत्ता को बताया गया है। तेहिकर विमल विवेक विलोचन, जब उनका जो विमल विवेक होता है, जो उनका ज्ञान होता है, वर्ण और रामचरित भवमोचन, उसको मैं ले करके मतलब स्वयं जो है उसको प्राप्त करके रामचरित का गान कर रहा हूँ, रामचरितमानस का गान कर रहा हूँ। इस बात को तुलसीदास जी ने इस दोहे के माध्यम से बताया है, चौपाई के माध्यम से मित्रों। अब देखेंगे छठा पॉइंट, मर्यादावादी दृष्टिकोण। इसमें मर्यादावादी दृष्टिकोण बताया गया। राम भक्ति काव्य धारा का सर्वांग स्वरूप मर्यादावादी है। इसमें मर्यादा से अलग कोई भी दृश्य नहीं दिखाया गया है मित्रों। इसमें राम की आदर्शवादी, नैतिकतावादी तथा मर्यादावादी व्यक्ति के रूप में निरूपित किया गया है। राम किसी प्रकार से धर्म, नीति तथा आचरण के विरोध नहीं है, विरोधी नहीं है। आपने रामचरितमानस में या रामायण में देखा होगा कि इसमें राम ने हर कदम नीतिपरक आचरण के रूप में, नीतिपरक रूप से उसको आगे बढ़ाया है। किसी भी अनीति का उन्होंने पालन पालन नहीं किया है। तो नीति तथा आचरण के विरोधी वो नहीं हैं, वह इसके रक्षक, पालक, जनक आदि के रूप में दृष्टिगोचर होते हैं। सातवां पॉइंट देखेंगे इसमें, सातवें पॉइंट में बताया गया है लोक मंगल की भावना। इसमें लोक मंगल की भावना दिखाई पड़ती है कि राम का संपूर्ण चित्रांकन चित्रांकन लोक मंगल की भावना से किया गया है। इस लोक मंगल की भावना ने रावण तथा बाली सहित अन्य असामाजिक तत्वों तथा शक्तियों का विध्वंस किया है। इस प्रकार से राम का अवतार लोक कल्याण तथा लोक रंजन के रूप में सिद्ध होता है। आठवें पॉइंट में आपको समझना है नाम की महिमा। Ram Bhakti Dhara में राम के नाम के महत्व को प्रतिपादित किया गया है। राम का नाम राम से भी इतना बढ़कर है कि स्वयं राम भी इसे नहीं कह सकते। अब आप देखेंगे इसमें जो बताया गया है मित्रों कि राम एक तापस तिय तारी, नाम कोटि खल कुमति सुधारी, कहों कहाँ कही राम नाम बड़ाई, राम न सकहि राम गुण गाई। तो इस प्रकार से राम के नाम की महिमा को पूरी तरह से तुलसीदास जी ने शब्दों के माध्यम से पिरोया है मित्रों कि राम एक तापस तिय तारी, एक राम जो तप करके, तापस भेद धारण करके, तपोव्रत व्रत धारण करके तिय तारी अपने सबको तार रहे हैं। नाम कोटि खल कुमत सुधारी, और कुमति जो है, जो गलत भावनाएं हैं उसको सुधार करने के लिए राम ही पर्याप्त हैं। कहाँ कहाँ कहीं नाम बड़ाई, मैं इनके नाम की बड़ाई कहाँ तक करूँ। राम न सकहि राम गुण गाई, राम स्वयं उस अपने नाम अर्थात राम के नाम के गुण का गान नहीं कर पाने में संभव हो पा रहे हैं। तो इस बात को यहाँ पर बताया गया है तुलसीदास जी। अगले पॉइंट में आप देखेंगे मित्रों, इसमें भारतीय संस्कृति का चित्रण, इसमें भारतीय संस्कृति का चित्रण पूरी तरह से मिल रहा है। राम भक्त काव्य में भारतीय संस्कृति का अतीतकालीन चित्र प्रेम प्रेरणादायक है, प्रेरणादायक रूप में प्रस्तुत किया गया है। इसमें पुराण, वेद, उपनिषद आदि धर्म ग्रंथों के अंतर्गत आने वाले सदचरित्रों का प्रत्याख्यान प्रत्याख्यान प्रतिपादित किया गया है।
दसवें पॉइंट में भाषा संबंधित चीजें देखेंगे इसमें, तो अवधी तथा ब्रज दोनों ही सामा राम भक्ति काव्य की प्रमुख भाषा है। इसमें संस्कृत, उर्दू, फारसी सहित लोक भाषा की शब्दावली प्रयुक्त हुई है। इस विषय में तुलसीदास ने इस प्रकार कहा है, तो देखेंगे इसमें भाषाबद्ध करब मैं सोई, मोरे मन प्रबोध यही होई। तुलसीदास जी ने इस बात को कहा कि इसको मैं भाषाबद्ध उसी भाषा में करूंगा, इस की रचना को, रामचरितमानस की रचना को मैं उसी भाषा में करूंगा, मोरे मन प्रबोध यही हो, जिस तरह से मेरे मन में विचार उत्पन्न होगा, जिस तरह से भाव को मैं व्यक्त करना चाहूंगा, उस तरह की भाषा का मैं यहाँ प्रयोग करूंगा। तो इस बात को तुलसीदास जी ने बताया। अगले पॉइंट में देखे रहे हैं शैली क्या बताया उन्होंने, तो राम भक्त काव्यधारा की शैली विविध है। इसमें भावात्मक, चित्रात्मक, लयात्मक तथा गवेषणात्मक आदि प्रमुख शैलियों का प्रयोग किया गया है। इससे कविता का अभिप्राय स्वतः स्पष्ट हो जाता है, यानी कविता जो रचा है उन्होंने लिखा है वो स्वतः ही उसके भाव जो है स्पष्ट हो जाते हैं। अब आप देखेंगे इसमें रस का समावेश किस प्रकार से किया गया, तो रस, छंद व अलंकार को राम भक्त काव्यधारा में वीर, श्रृंगार, अद्भुत, शांत, वात्सल्य आदि रसों की प्रधानता है। इसमें दोहा, चौपाई, सोरठा, कवित्त, सवैया आदि छंद प्रयुक्त हुए हैं। उपमा, अनुप्रास, रूपक, उत्प्रेक्षा, श्लेष, विभावना आदि अलंकारों का प्रयोग अधिक हुआ है। इसके पश्चात उद्देश्य आप देखेंगे थर्टीन नंबर पॉइंट में उद्देश्य बताया जा रहा है कि राम भक्ति काव्यधारा का प्रमुख उद्देश्य राम को मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में चित्रित करना रहा है। तत्कालीन लोक व्यवस्था तथा रक्षा के भार को उत्तरदायी तरीके से निर्वाह करने के लिए श्री राम दिव्य चरित्रों को हृदय स्पर्शी रूप स्पर्शी रूप प्रदान करना इस काव्यधारा की प्रमुख का प्रमुख उद्देश्य रहा है। यानी कि राम के चरित्र को पूरी तरह से हृदय स्पर्शी रूप से व्यक्त करना, उसे समाज में लाना ही इसका प्रमुख उद्देश्य रहा है। तो ये राम भक्ति शाखा के अंतर्गत मित्रों, राम भक्ति के अंतर्गत हमको उसकी विशेषता से संबंधित क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे तो पूरी तरह से आपको इसी को एक्सप्लेन करना है, जो कि तेरह पॉइंट्स के अंदर लिखे गए हैं। चाहे वो प्रवृत्तियों के रूप में पूछे जाएं, चाहे वो विशेषताओं के रूप में पूछे जाएं, दोनों ही तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। तो मैं चाहूँगा कि कमेंट के रूप में आप हम तक अपनी प्रतिक्रिया को अवश्य प्रेषित करें। This video is very important for B A first semester Hindi kavya के लिए मित्रों, आदिकालीन इतिहास यानी कि भक्त काल से संबंधित वीडियो जो आपको प्रदान किया गया है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए है। तो इसी के साथ नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।